क hè сдметई पर्षेंटेज की तरीके से निकाली जाती है कहा खहां हमें पर्षेंटेज निकाली की जरुबत पर्टी है वो आज हम इस वीडियो में समझने वाले है किस तरीके से हमें पता चलता है कोई number कितना percentage होगा overall का और कौन से numbers यूज किये जाते हैं percentage निकालते टाइम आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं तो एन तक वीडियो ज़रूर देखेगा अगर आपको पसंद आए तो like, share and subscribe करना मत भूलेगा percentage सबसे पहले समझते हैं हमारे scores की percentage कैसे निकालते हैं यानि कि जब हमें कहीं किसी में score मिलता है, marks मिलते हैं तो उसकी overall percentage हम कैसे निकालेंगे एक example ले लेते हैं हम हमारे कोई subjects है subject 1 में हम मान लेते हैं कि हमारे पास marks आए हैं 26, 50 में से subject 2 में मान लेते हैं हमारे पास marks आए हैं 47, 60 में से यह मैंने यहाँ पर change इसलिए किया है score ताकि percentage किस तरीके से overall निकाली जाती है वो हम समझ सके जबरूरी नहीं है, सबके marks सेम में से हो इसी लिए subject 3 में मान लेते हैं हमारे आए है 17, 40 में से यह हमारे तीनों अलग-अलग मैंने जान के लिए हैं अब हमारा सबसे पहला percentage निकालने का क्या तरीका है step है step 1 हमें यह कहता है कि हमें यह पता होना चीह है total score हुआ कितने में से है total score out of कितने marks है वो हमें पता होना चीह है total यह हम कह सकते हैं maximum marks क्या है तो maximum marks हमारा क्या है यहां पर 50 plus 60 यानि की 110 plus 40 यानि की 150 यह था हमारा total score मतलब total score मतलब total marks maximum marks कितने में से total marks मतलब maximum marks जो की highest marks है अब यह वो है जो score किसी ने achieved किया है जो score मिला है portion को तो जो score achieved है इसको हम achieved लिक देते हैं ताकि हमें पता रहेगा यह हमारा score आया हुआ score है तो यह कितना है अब हम इसे चेक करेंगे 77 14 14 प्लस 6 हो गया 20 तो यह 224 448 प्लस 1 9 तो जो achieved score है वो है 90 अब अगर हमें number percentage निकालना है percentage of score निकालना है तो कैसे निकलता है जो score achieved किया गया है वो divided by जितने में से achieved किया यानि कि जो total maximum marks था वो multiply by 100 यह 100 इसलिए किया जाता है जब हम multiply by 100 करते हैं तो इससे हमारा percentage निकल के आता है तो अब हम इसे solve करेंगे तो solve करने का तरीका simple है सिर्फ multiply कर दो divide कर दो यह cut हो रहा है कुछ तो पहले cut कर लो 0 से 0 गया 9 और 15 दोनों 3 की डेबल में आते हैं तो यह हो गया 3 और यह हो गया 5 अब 5 से यह cut सकता है 5 और यह हो गया 20 तो अब इससे हमें पता चल गया 20 into 3 करेंगे तो यह आ गया 60 तो इसका मतलब यह हुआ जो marks score किये गये हैं वो है 60 यानि कि जिस बच्चे का यह score है उसने 60 percent marks लाए है उसकी percentage है 60 इस तरीके से निकाला जाता है ध्यान रखना है हमें इशा सबसे पहले जो maximum है वो हमें पता होना चाहिए सेकिंड जो score किया गया है वो हमें पता होना चाहिए उसके बाद हम इस तरीके से जो achieved है वो divided by जो maximum है वो multiply by 100 करते हैं तो हमारी percentage निकल आती है इसी तरीके से एक example और हम ले सकते हैं let's say यहां marks ना लेके हम किसी और उसके example पे ले लेते हैं कोई score नहीं है मान लेते हैं कहीं किसी candidate की appraisal की बात हो रही है salary की बात हो रही है तो हमने मान लिया जो current salary है किसी person की वो 20,000 है let's say example हां current इतनी है after increment अगर हम मान लेते हैं उसका increment हुआ और increment के बाद उसकी salary हो गई 25,000 अब हमें यह पता लगाना है कि उसका increment हुआ कितना percent तो वो हम कैसे निकालेंगे जो उसका increment हुआ है वो amount हम पहले निकालेंगे तो वो amount कैसे निकलेगा increment कितने amount का हुआ है increment हुआ है हमारा जो अभी amount है वो minus जो पहले amount था वो यानि कि 25,000 minus 20,000 तो इससे हम पता चला उसका amount बड़ा है वो तो है 5,000 रुपीज अगर उसका 5,000 रुपीज बड़ा है और अब हमें यह बताना है कि कितना percent बड़ा है वो तो हम क्या करेंगे percent निकालने के लिए जो amount बड़ा है वो divided by जो उसका amount पहले था जो salary उसकी पहले थी क्योंकि जो भी बड़ा होगा वो उसी salary की percentage पे बड़ता है वो and multiply by 100 जैसा कि मैंने अभी उपर वाले option में भी बताया था कि multiply by 100 percentage निकालने के लिए किया जाता है तो अब हम यहां पर क्या करेंगे इसे divide कर देंगे 0,000,000 तो cut गया एक 0 इससे इससे भी काट देते हैं यह 2 1s are 2, 2 5s are 10, तो 5 5s हो गया 25 इसका मतलब क्या हुआ उसका 25% increase हुआ है 25% से उसे increase मिला है यह दोनों ही question बहुत अलग type है बड़ दोनों में ही हमने percentage निकाली है इस वाले में हमने यह check किया किसी बच्चे ने कुछ marks score किये हैं तो वो कितना percentage score किया है इस वाले में हमने यह check किया कि किसी की salary कुछ amount थी बड़ फिर वो increase कर दी गई